हेलो दोस्तो जरा पास तो आना आपको पता है आज मैं मेरे मम्मी के साथ उनके आंटी के वहाँ गया था और वहाँ गया बाद मुझसे एक बहुत बड़ी कलती हो गई है जब आंटी ने मम्मी के लिए चाय बनाई थी तो मुझसे रहा नहीं गया और मैंने भी बोला मम्मी मम्मी मुझे भी चाय चाहिए तो वहाँ पर मेरे मम्मी ने मुझको बहुत घूर कर देखा और इशारों में बोला कि बेटा अब तुछ चल घर पे मैं देखती को कितनी चाय दिलाती है तो और मुझसे गुसे में कहा कि बेटा आप घर पर चल के पीट मजबूत रखना बताती हो तुझे बहुत चाय चाय कर रहा था ना पता नहीं अब मम्मी मेरे साथ क्या करती तो मुझे तो बहुत डर लग रहा है क्या आपके साथ भी ऐसा कभी हुआ है क्या आपने भी मम्मी के साथ किसी के वहाँ जाकर कुछ खाने या पीने या कुछ पैसे मंगे है क्या आपने भी मम्मी का मार खाया है अब मुझे एहसास हो रहा है कि मैंने वहाँ पर चाय नहीं मंगनी चाहिए थी वहाँ पर मुझे चाय तो पीने मिल गई लेकिन अब यहाँ पर घर पर मम्मी मेरी अच्छी सी चाय निकालने वाली है दोस्तो मैंने तो कर लिया ये गलती लेकिन आप प्लीज ऐसा मम्मी के साथ कहीं किसी आंटी के वहाँ गए तो कुई खाने या पीने के जिल ना मंगना वरना आप पर भी मेरे जैसे खतरनात हालाथ आ सकते है और आपको भी मम्मी की डाट या मार पढ़ सकती है मुझे लगता है आप लोगों के साथ भी ऐसा कभी न कभी हुआ होगा और आपने भी मम्मी की बहुत सारी दाट खाई होगी मैं अब आगे से ऐसी गलती कभी नहीं करूँगा और दोस्तों आप भी ऐसा कभी मत करना तो तुझ यहाँ पर बैठाए बहुत चाय चाय कर रहता हूँ आपर चल तुझे आ इधर मैं चाय पिलाती हूँ नहीं मम्मी प्लीज मुझे माफ कर दो अगले बारी से ऐसा नहीं करूँगा मैं नहीं मागूँगा किसी को चाय नहीं मम्मी प्लीज सारी मुझे माफ कर दो इधर आँ बताती हूँ तुझे अगली बारी से चाई मांग कर देख किसी को बोल अगली बारी से करेगा ऐसा मांगेगा चाई नहीं मम्मी बिल्कुल नहीं नहीं मांगोंगा आप से किसी का चाई तो देखा दोस्तो चाए मांगने का नतीजा क्या होता है कितना थोका मेरे मम्मी ने मुझे को प्लीज आप ऐसा कभी मत करना कितना थोका ।